महा शिवरात्री का तेवार हिंदु धर्म में शिव जी की उपासना का सबसे बड़ा पर्व माना जाता है। माननेता है कि इस दिन सच्चे मन से जो भग शिव जी की पूजा करते हैं, उनसे शिव जी प्रसन होकर उनकी हर इच्छा पून करते हैं। भगवान शिव बहुत भोले हैं, यदि कोई भग सच्ची स्रद्धा से उन्हें सिर्फ एक लोटा जल भी अर्पित कर दे तो भी वे प्रसन हो जाते हैं। इसलिए उन्हें भोले नाथ कहा जाता है। आज हम आपको बता रहे हैं, शिव रात्री के दिन के लिए खास उपाय, जिन में से अगर आप एक भी उपाय कर लेंगे, तो भूले बाबा आप से प्रसन हो जाएंगे। उससे पहले हम आपको बता दे कि इस साल 2023 में महा शिव रात्री 18 फरवरी दिन सनिवार को मनाई जा शिव पुरान के अनुसार कुबेर देव ने पूर्व जन्म में रात के समय में शिवलिंग के पास रोशनी की थी, इसी वजह से अगले जन्म में वे दियताओं के कोशा ध्यक्ष बने, इसी प्रकार से अगर आप भी शिवलिंग के पास दिया जलाएंगे तो आपको भी ध प्राप्ति होगी, महा शिवरातरी पर छोटा सा पारत यानी पारा सिवलिग ले कर आए और घर के मंदिर में इस स्थापित करें, शिवरातरी से सुरू करके रोज इसकी पूझा करें, इस उपाय से घर की दरिद्ता दूर होती है और लक्षमी की क्रिपा बनी रहती है, इस उपाय से आपके घर में शुक सम्रिद्धी और खुसहाली भी बढ़ती है यदि आप चाहे तो शिवरात्री पर स्भटिक के शिवलिंग की पूजा कर सकते हैं घर के मंदिर में जल, दूद, दही, घी, शहद और शक्कर से इस शिवलिंग को स्नान कराए ओम नमः शिवाय मंत्र का जब कम से कम 108 बार करें इस उपाय को करने से आपको नौकरी या व्यापार में आ रही परिशानियों से मुक्ती मिलती है हनुमान जी भगवान शिव के ही अंशावतार माने गए हैं शिवरात्री पर हनुमान चालीसा का पाठ करने से हनुमान जी और शिव जी प्रसन्न होते हैं इनकी क्रिपा से भख्त की सभी परिशानिया दूर हो सकती है किसी सुहागन को सुहाग का सामान उपहार में दे जो लोग यह उपाय करते हैं उनके वैवाहिक जीवन की समस्याएं दूर हो सकती है सुहाग का सामान जैसे लाल साडी, लाल चूडियक, कुम-कुम आदी दे ऐसा करने से आपके पती की आयू लंबी होती है और आपके दामपत्य संबंधों में मधुरता बनी रहती है महा शिवरात्री पर किसी जरूरत मंद व्यक्ती को अनाच और धन का दान करे सास्त्रों में बताया गया है कि गरीबों को दान करने से पुराने सभी पापों का नाश होता है और अक्षयपुनि की प्राप्ती होती है आप चाहे तो इस दिन किसी शिव मंदिर में जाकर सरकरा का दान भी कर सकते हैं। जो लोग शिवरात्री पर किसी बेल व्रिक्ष के नीचे खड़े होकर खीर और घी का दान करते हैं। उन्हीं महालक्षमी की विशेश क्रिपा प्राप्त होती है। ऐसे लोग जीवन भर सुक सुबिधाय प्राप्त करते हैं और कारियों में सफल होते हैं। तो ये थे साथ उपाय जो महाशिवरात्री के दिन किये जाते हैं। इन में से कोई भी एक उपाय आप अपनी सामर्थ के अनुसार कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद ऐसे ही और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो के नौटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद चैस्री आपका ब इंतल दुत अक्राइब करें खेलने को ब्लाकित हैं कमारे और पक्कोपोली को पिनर भीडियो करें जहें ह। झाहर झाहरा तकरेंद।, कि हूला को भीडियो के लिए ही आपका बहुत कर तकीम हाए।